Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं शिव लिंग पर किस समय जल चढ़ाना चाहिए, जानिए पूजा का विधान क्या है, सब कुछ इस वीडियो में। हिंदू धर्म में हर भक्त हर सोमवार को भगवान शंकर की विशेष पूजा करता है। सोमवार के दिन देश के सभी शिव मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए भीड़ लगी रहती है। सभी मंदिरों में भगवान शिव का जल और दूध से विशेष अभिषेक किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शाम के समय से शिव लिंग पर चढ़ाने से क्या होता है और क्या ऐसा करना शुभ या अशुभ माना जाता है? आज हम आपको इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं। शाम के समय भगवान शिव की पूजा करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और शिव लिंग पर जल चढ़ाने का सही नियम क्या है? पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव की पूजा के दौरान यदि कोई त्रुटि या भूल हो जाए तो पूजा का पूरा फल प्राप्त नहीं होता। हर सोमवार को महादेव की पूजा करने से लोगों की मनोकामनाएं पूर्ण होती है। शिव पुराण के अनुसार शिव लिंग पर जल चढ़ाने के लिए कभी भी गलत दिशा में खड़ा नहीं होना चाहिए। दक्षिण और पूर्व की दिशा की ओर मुख करके शिव लिंग पर जल चढ़ाना अशुभ माना जाता है। शिव भक्तों के लिए सदैव उत्तर दिशा की ओर मुख करके शिव लिंग पर जल चढ़ाना शुभ माना जाता है। पौराणिक मान्यता है कि उत्तर दिशा भगवान भोले भोलेनाथ का बायां भाग जहां पार्वती निवास करती है। शिव लिंग पर खड़े होकर जल न चढ़ाए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शाम के समय जब भी आप शिव लिंग पर जल चढ़ाए तो आराम से बैठकर मंत्रोच्चार करते हुए जल चढ़ाए। अगर आप खड़े होकर पानी डालते हैं तो इसका कोई फल प्राप्त नहीं होता। इसलिए शिव लिंग पर हमेशा तांबे के लोटे से जल चढ़ाना शुभ माना जाता है। जिन बर्तनों में लोहे का प्रयोग किया गया हो उनसे कभी भी शिव लिंग पर जल नहीं चढ़ाना चाहिए। पूजा के लिए तांबे का बर्तन सबसे शुभ माना जाता है। शाम को पानी न दे। शिव पुराण के अनुसार शाम के समय भोलेनाथ के शिव लिंग पर जल चढ़ाना अशुभ माना जाता है। सुबह शाम पाँच बजे से ग्यारह बजे के बीच शिव लिंग पर जल चढ़ाना शुभ होता है। जब भी आप भगवान शिव का जल अभिषेक करें तो जल में कोई अन्य सामग्री न मिलाए। ऐसा करने से लोगों को पूरा फल प्राप्त नहीं होता। कभी भी शंख से जल नहीं देना चाहिए। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने एक बार शंख राक्षस का वध किया था और शंख उसी राक्षस की हड्डियों से बना था। इसके अलावा शिव लिंग पर जल चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि जल का प्रवाह टूटे नहीं और एक बार ही में सारा जल चढ़ाना अच्छा माना जाता है, क्योंकि यदि जलाभिषेक के दौरान जल का प्रवाह टूट जाता है तो लोगों को इस पूजा का पूरा फल प्राप्त नहीं होता। Okay guys, I hope video आपको अच्छी लगी होगी। तो प्रेम से बोलिए ओम नमः शिवाय।